नमस्कारः। Vaartawali कार्यक्रमस्य त्रिज्या प्रभागे अद्य विशिष्टसंवादार्थम् अतिथिविशेषाः अस्माभिः समक्षं विराजन्ते। आचार्याः महामण्डलेश्वराः स्वामी अवधेशानंद गिरिजी महाराजवर्याः। नमस्कारः आचार्य प्रवर स्वामीवर्य। Vaartawali कार्यक्रमे भवतां हार्दिकं स्वागतं करोमि। श्रीरामस्य कृते स्वर्गादपि गरीयसी आसीत् भगवतः श्रीरामस्य जन्मभूमिः अयोध्या। तत्र राममन्दिरनिर्माणार्थं शताब्दीनां संघर्षः भवान् अपि आन्दोलनेन सह सम्बद्धः अस्ति। तर्हि शताब्दीनां संघर्षात् आरभ्य साम्प्रतं यदा तत्र प्राणप्रतिष्ठा जायमाना अस्ति, सद्यः एव तत्र सः कालः समापन्नः, तर्हि भवान् एतां यात्रां, संघर्षपरां यात्रां कथं पश्यति?
अत्यंत उल्लसित आह्लादित करने वाला पर्व है 22 जनवरी को भगवान की प्रतिष्ठा का पर्व। यह भारतीय संस्कृति का, हमारी उस धर्म संस्कृति का जो कालजयी मृत्युंजयी सनातन संस्कृति है, उसका एक महापर्व है। रही बात संघर्ष की, तो 1528 से लेके लगातार यानी लगभग 500 वर्षों का एक बड़ा संघर्ष, जिसमें किसी दुर्दांत विधर्मी ने, आक्रांता आतताई ने, मीर बांकी ने जिस ढंग से भगवान राम लला के मंदिर को ध्वस्त किया, और जब उस विवादित ढांचे की कोई एक पहली जब वो ईंट रख सका, तब तक 1,68,000 राम भक्तों का बलिदान हो चुका था। निहंगों का बलिदान, न जाने कितने रणबांकुरे, न जाने कितने राम भक्त, न जाने कितने संत और नागा, अनेक यति योगी तपस्वी, न जाने कितने सत्य पिपासु मुमुक्षु, न जाने कितने वीतराग महापुरुष अपने सर दे चुके थे, और तब उनके उन नर मुंडों पर वो एक विवादित ईंट रख सका था। तो आपने ठीक ही कहा, एक बड़ा संघर्ष, एक काला अध्याय, 500 वर्षों का एक भयानक संघर्ष हिंदू समाज ने देखा और अंततः विजय प्राप्त हुई। सत्य की जय होती ही है और माननीय सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा, उच्चतम न्यायालय न्यायालय के द्वारा हमें निर्णय मिला। हम धन्यवादी हैं वर्तमान सरकार के प्रति, भारत के यशस्वी लोकप्रिय प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी, आदरणीय अमित शाह जी जैसे अनेक सत्पुरुषों के आ, उनके सतत योगदान से, और फिर भारतीय जनमानस ने, विशेषकर संगठनों ने, विश्व हिंदू परिषद और संघ के राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के अनेक अनुषांगिक संगठन लगे, राम भक्तों ने बड़ा बलिदान दिया और इस संघर्ष में अंततः हिंदू समाज विजयी हुआ। तो एक प्रकार का ये उल्लास का पर्व है, आनंद का पर्व है और भगवान राम हमारे उच्चतम प्रतिमान है, हमारी संस्कृति के सर्वोच्चतम प्रतिमान है, जहाँ औदार्य, शील, संयम, सदाचार, मर्यादा, नैतिकता, उन सब के उच्चतम कोई प्रतिमान है तो प्रभु श्री राम है। पूरी चेतना इस समय जो लोक चेतना है, लोक मानस है, राममय है, हम सब हर्षित हैं।
स्वामीवर्य, भवतः वक्तव्यं स्मरामि, यः राष्ट्रस्य कल-, मङ्गलं कामयते सः श्रीरामः, यः लोककल्याणं कामयते सः प्रभुः श्रीरामः। तर्हि राममन्दिर, राममन्दिरम् एतत् कथं सम्पूर्णविश्वस्य मङ्गलं करिष्यति इति।
भारत की जो संस्कृति है उसमें है सर्वे भवन्तु सुखिनः, सबके सुख की कामना। अथवा हम ऐसा भी मानते हैं कि सब में संतुलन रहे, लोक संतुलन में लोकाः समस्ता सुखिनो भवन्तु, कोई एक लोक नहीं, अनेक लोकों में संतुलन, धरती, अंबर, अग्नि, जल, वायु, निहारिका, नक्षत्रों में संतुलन, धरती में गंध रहे, जल में आर्द्रता रहे, अग्नि में दिव्य दाहकता रहे, अथवा पुष्पों में सुगंध, अन्न में पौष्टिकता रहे। ये तभी संभव है जब प्रकृति और पर्यावरण के प्रति हम सचेत रहेंगे, हम जागरूक रहेंगे, उसके हितों के लिए हम संवेदनशील रहेंगे। और ये सारे संदेश मिलते हैं प्रभु श्री राम के दिव्य चरित्र से। आ, उनका चरित्र, उन जैसा चरित्र है किसके पास, वो चरित्र के पर्याय हैं। जब महर्षि वाल्मीकि से पूछा कि धर्म क्या है, तब उन्होंने कहा वो धर्म के विग्रह हैं, धर्म की प्रतिमा है, वे धर्म के ही पर्याय है, रामो विग्रहवान धर्म। तो ऐसे प्रभु श्री राम जो लोक मंगल के लिए, लोक कल्याण के लिए, जन जन के अधिकारों के रक्षण के लिए, जब हम राम के चरित्र को बहुत गहरे देखते हैं तब पता लगता है कि वो दीन दरिद्र के लिए, उपेक्षित अभावग्रसित के लिए हैं, उनके लिए जो वनवासी गृहवासी हैं, उनके लिए जो साधनहीन है, सब प्रकार से जिनके पास साधनों की हीनता है, ऐसे गुणहीन, श्रीहीन, साधनहीन, तेजहीन, बलहीन के लिए भी राम है। तो जो अत्यंत अंत्यज और दीन दुर्बल के लिए ऐसे प्रभु श्री राम का एक संदेश है कि सबके हितों की रक्षा की जाए और सभी के सुख सम्मान के प्रति संवेदनशील रहा जाए। तो जब भगवान राम की ये शिक्षाएं, ये राम के उपदेश और राम का ये चरित्र पूरे विश्व में जाएगा, तब निसंदेह लोक मंगल और राष्ट्र मंगल के भाव विकसित होंगे।
वाल्मीकिरामायणं भवेत्, रामचरितमानसं वा, सर्वत्रैव एतत्तु स्पष्टमेव अस्ति यत् भगवतः श्रीरामस्य जीवनं महत् कष्टमयम् आसीत्। पुनरपि तेन विपरीतपरिस्थितौ अपि तत्र मर्यादायाः पालनं न कदापि परित्यक्तम्। सामान्यमानवः श्रीरामः भवितुं न शक्नोति, तर्हि विपरीतपरिस्थितौ रामत्वं देवत्वं च आश्रयितुं भवान् कथं सम्प्रेरयिष्यति?
जब व्यक्ति अपने सत्य के साथ रहता है, अपने होने की सत्ता, अपने यथार्थ में, अपने स्वरूप, अपनी निजता में, अपने मूल स्वभाव में अथवा अपने अस्तित्व में, तभी वो बहुत अधिक सामर्थ्यवान रहता है। राम का यही उपदेश है सबके लिए कि वो भले विषमताएं हों, प्रतिकूलताएं हों, कैसी दुस्तर, दुर्लभ है, दुर्लभ या अलभ्य परिस्थिति हो, दुष्कर परिस्थितियां हों, कोई दुर्गम पहाड़ हों, दुस्तर वीथियां हों, मार्ग हों ऐसे जो दुर्गम हैं, उनमें अजेय रहें, अविचलित रहें और अपने जीवन में कभी निराशा को पास न आने दें। तो जो राम का चरित्र है वो चरित्र है जो सकारात्मकता का उपदेश देता है, जो उपदेश देता है कि यथार्थ में रहें। देखिए, सीमित से साधनों में राम सेतु बना लेते हैं, सीमित से साधनों में राम युद्ध जीत लेते हैं, और ये तब संभव हुआ जब वो एक चरित्रनिष्ठ हैं, वो शील और सदाचार संपन्न पुरुष हैं। तो जो शील सदाचार संपन्न पुरुष हैं, ऐसे राम जो जो वचन देकर कभी नहीं फिरते, जैसे वो सुग्रीव को वचन दिया हो या विभीषण को दिया हो, ऐसे राम जो शबरी की कुटिया में चले गए, वो राम जो गिरिवासियों के बीच में है, तो वो राम संदेश देते हैं कि पदार्थों की प्रचुरता, वस्तुओं की बहुलता, भूमि विस्तार, अट्टालिकाएं अथवा भूमि का विस्तार, गगनचुंबी भवन या वाहनों की लंबी कतार, अनुचरों का झुंड, उनका समूह ही श्रेष्ठता नहीं है, उसी का नाम संपन्नता नहीं है। तो वो जंगल में रहकर जो ये संदेश देते हैं कि साधनहीन लोगों के बीच रहकर चरित्र का विस्मरण न हो, हम अपने चरित्र को संभाल कर रखें, जितेंद्रिय रहें अथवा तो सत्यनिष्ठ रहें, तो वही अपराजित अपौरुषेय है, वही अविजित है, वही अजेय है जो सत्यनिष्ठ है। तो राम के चरित्र से ये संदेश जाता है कि विषम और प्रतिकूल परिस्थितियों में जिसको कभी नहीं त्यागना है वो सत्य और शील है। तो सत्य और शील सदाचार आपके पास है। जैसे विभीषण कहता है कि युद्ध कैसे जीता जाएगा, वह सामने बड़ा उसके पास में रथ है और आप आप विरथी हैं, आपके पास तो रथ है नहीं। तो राम कहते हैं संयमशील मेरे पास है, संयमशील के ध्वजा पताका है, मेरे पास में धैर्य है, साहस है, मेरे पास में दृढ़ निश्चय है, संकल्प की पवित्रता है, तन्मे मना शिव संकल्प मस्तु, तो मेरे पास दृढ़ संकल्प है। तो ऐसे जो दिव्य सद्गुणों से युक्त है चरित्र, वो है प्रभु श्री राम। इसलिए वो अजेय है, अविजित है, इसीलिए वो अनंत है, इसलिए वो ब्रह्म है।
साधारणः श्रीरामः मर्यादा पुरुषोत्तमः श्रीरामः संसिद्धः, एतस्मिन् विषये भवतः कः विचारः?
देखिए, मर्यादाओं का अर्थ है कि हमें यह तय करना होगा कि त्याज्य क्या है, अग्राह्य, अमान्य, अपूज्य क्या है, हमारी सीमाएं कहाँ तक हैं। जब व्यक्ति सीमाओं का सम्मान करता है, मूल्यों का सम्मान करता है, परंपरा और सिद्धांतों का सम्मान करता है और उनका उल्लंघन नहीं करता, तभी तो वो शक्तिशाली रहता है। तो एक शक्तिशाली रहने के लिए, सर्वसमर्थ बनने के लिए मर्यादाओं का अतिक्रमण न हो। वह मर्यादा और मूल्य लिखे गए हैं वेदों के द्वारा, शास्त्रों के द्वारा, बताए गए हैं पुराणों के द्वारा, अथवा वो हमें पता ही है कि हम किस तरह से किसका अपमान कर रहे हैं या किस तरह से हमारे आचरणशील संयम और सदाचार से दूसरा जयी बनता है। तो मर्यादाओं का अर्थ है कि ये सीमा रेखाएं जिनका अतिक्रमण न हो उन मूल्यों का कर्तव्य निष्ठा के साथ, तो थोड़े से लाभ के लिए, तनिक से सुख के लिए, तनिक सी जय जयकार के लिए व्यक्ति जब मूल्य विहीन जीवन जीता है, सिद्धांतों को विस्मृत कर देता है अथवा निश्चित सीमाओं का सम्मान नहीं करता, तभी वो दुर्बल होता है। तो प्रभु श्री राम जो इतने समर्थ हैं वो मर्यादाओं के कारण ही है। सच तो यह कि मर्यादाएं उनसे परिभाषित होती हैं। सच तो यही है कि मर्यादाओं के शीर्षस्थ शिखरस्थ उच्चतम प्रतिमान कोई है तो वो है प्रभु श्री राम।
बहु शोभनम् आचार्य प्रवर स्वामिवर्य, भवता अस्माकं दर्शकेभ्यः स्वीयः समयः कल्पितः, अस्-, वयम् उपकृताः भवता, तदर्थं भवते भूरिशः धन्यवादाः। नमस्कारः। तत्र यास्यामि यत्रासौ वर्तते लक्ष्मणप्रियः, नायोध्या तं विनायोध्या सा योध्या यत्र राघवः। दर्शकाः राघवेन सज्जितायाः अयोध्यायाः दर्शनार्थं वयं सर्वे एव प्रतीक्षामहे जनवरी मासिकं द्वाविंशति दिनाङ्कं, यदा भगवत् स्वरूपस्य बालस्वरूपस्य तत्र रामलला इत्यस्य प्राणप्रतिष्ठा भविष्यति। भगवान् श्रीरामः न केवलं राममन्दिरे अयोध्यायामेव प्रत्युत अस्माकं मनस्सु अपि विराजेत इति कामनया सह अत्रैव विरमामः। नमस्कारः।